नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आपके लिए बहुत बड़ा खुशखबरी है, SSC MTS और हवलदार का वैकेंसी का आप लोग वेट कर रहे थे ना, आखिरकार इसका वैकेंसी आ चुका है। संपूर्ण डिटेल्स हम आपको बताएंगे, कौन कौन फॉर्म को भर सकता है, age, salary, syllabus, selection process क्या रहने वाला है, सारा आपको बताते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, टोटल पोस्ट की बात करें तो पंद्रह सौ अंठानवे पोस्ट में वैकेंसी है। हालांकि अनुमान था कि पांच हजार पोस्ट पर वैकेंसी आएगा लगभग लगभग, लेकिन दोस्तों अभी हाल ही में वैकेंसी आया था, इसी कारण वैकेंसी थोड़ा सा कम है, ठीक है। लेकिन हमें एक सीट से मतलब रखना है, कितना भी वैकेंसी हो हमें तो एक सीट से मतलब रखना है, ठीक है। जिसमें से एमटीएस की अगर बात करें तो ग्यारह सौ अंठानवे पोस्ट पर वैकेंसी है। इसमें दो एज ग्रुप में वैकेंसी होता है। पहला होता है अठारह से पच्चीस साल। अगर आप अठारह से पच्चीस साल एज ग्रुप में आते हैं तो नौ सौ अंठानवे पोस्ट है। बाकी अठारह से सत्ताईस साल एज ग्रुप में दो सौ पोस्ट है। और हवलदार की बात करें तो तीन सौ साठ पोस्ट पर वैकेंसी है। कुल मिला के तीनों मिला के आपका पंद्रह सौ अंठावन पोस्ट है, ठीक है। और अलग अलग राज्यों में अलग अलग सीट होता है और राज्यों के अनुसार इसका कट ऑफ भी जाता है, किस राज्य में कितना सीट है हम आपको आगे बताएंगे, ठीक है। अप्लाई आज से चालू है तीस जून से और लास्ट डेट की बात करें तो इक्कीस जुलाई तक आपका लास्ट डेट है। सौ रुपये फी लगेगा जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का, बाकी एससी है एसटी है तो जीरो रुपये। एज जो काउंट हो रहा है ना, हमने पहले ही वीडियो बना के बताया था दोस्तों कि एक अगस्त दो हज़ार तेईस से एज काउंट होगा, सेम इसी डेट से एज काउंट हो रहा है, ठीक है। अब देखो अठारह से पच्चीस और अठारह से सत्ताईस जैसा कि मैंने बताया एज ग्रुप में वैकेंसी होती है। अब देखो इसमें ओबीसी है तो तीन साल का छूट मिलता है और एससी एसटी है तो पांच साल के एज में छूट मिलता है। अब ध्यान समझिएगा दोस्तों, अठारह से पच्चीस एज ग्रुप में दोस्तों कितना वैकेंसी है, नौ सौ अंठानवे, ठीक है। तो अठारह से पच्चीस साल ओबीसी अगर रहते तो आप अठारह से अट्ठाईस हो जाएगा और एससी एसटी है अठारह से तीस हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार अठारह से तीस साल, अठारह से सत्ताईस साल एज ग्रुप में कितना वैकेंसी है, दो सौ। ओबीसी है तो तीन साल का छूट यानी तीस साल और एससी एसटी बत्तीस साल। अब डेट ऑफ बर्थ से हमने लिख दिया है ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। सबसे पहले जनरल का डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे लिखा गया है दो अगस्त उन्नीस सौ अंठानवे से एक अगस्त दो हज़ार पाँच के बीच आप, आपका जन्म है। अठारह से पच्चीस एज ग्रुप वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हो। ओबीसी है तो तीन साल घटा लीजिएगा अंठानवे में से, और एससी एसटी है तो पाँच साल घटा लीजिएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे वस्तु क्वालिफिकेशन मात्र दसवीं पास पे वैकेंसी है, ठीक है। एग्जाम इसका सितंबर में लिया जाएगा, सत्ताईस हजार से ज्यादा आपका सैलरी मिलेगा फर्स्ट मंथ, ठीक है। अब देखो यहाँ पर सबसे पहले सिलेक्शन प्रोसेस में आपका रिटन टेस्ट होता है जो कि ऑनलाइन होता है। उसके बाद दोस्तों हवलदार पोस्ट के लिए फिजिकल होता है, बाकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और केवल हवलदार के लिए आपका मेडिकल होता है, एमटीएस के लिए नहीं, ठीक है। एग्जाम पैटर्न इसमें दो सेशन में डिवाइड किया गया है, सेशन वन और सेशन टू। सेशन वन जो है ना दोस्तों, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले ये दोस्तों क्वालिफाइंग मार्क्स यहाँ पर आपको लिखा गया है, कितना आपको क्वालिफाई करने के लिए मार्क्स मिनिमम लाना है। जनरल का तीस परसेंट है, ओबीसी ईडब्ल्यूएस का पच्चीस परसेंट, अदर्स का मतलब एससी एसटी का बीस परसेंट। अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको जैसे कि पता है ना कि SSC mts का दोस्तों एग्जाम सितंबर में होने वाला है और इसका मतलब दोस्तों आपको तैयारी अभी से स्टार्ट कर देनी है। और तैयारी को प्रॉपर ढंग से करने का मतलब क्या है दोस्तों, पढ़ाई के साथ साथ मॉक टेस्ट भी लगाना ताकि आपको आइडिया हो एग्जाम में किस प्रकार का प्रश्न पूछा जाता है, आपका स्पीड इंक्रीज भी होता है, ठीक है। और आपको मॉक टेस्ट कहाँ से लगाना है दोस्तों, प्रैक्टिस मॉक के माध्यम से लगाना है, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। जैसे ही आप उस लिंक को ओपन करोगे ना दोस्तों तो ये वाला पेज आपका ओपन होगा। उसके बाद आपको साइन अप करना है अपना मेल डाल के।
साइन अप करने के बाद दोस्तों ये वाला पेज ओपन होगा, तो यहाँ पर आप मिनी मॉक टेस्ट लगा सकते हो। इसके अलावा दोस्तों जो भी आपका सब्जेक्ट का सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको मॉक टेस्ट लगाना है ना, तो वो भी आप लोग यहाँ से लगा सकते हो। और इसके अलावा दोस्तों जो पहला मॉक टेस्ट है ना एकदम फ्री है, तो आपको पहला मॉक टेस्ट यहाँ से टेक टेस्ट करके लगा देना है। बाकी अगर आपको लगाना चाहते हो तो आप लोग यहाँ पर बाई कर सकते हो। अब यहाँ पर देखो दोस्तों एक चीज़ मैं भूल रहा था करेक्शन डेट बताने का। जो आपका करेक्शन है ना 26 और 28 जुलाई को होगा। अगर फॉर्म भरते समय कोई मान के चले स्पेलिंग गलती हो जाता है या कोई हम कुछ गलती भर देते हैं तो करेक्शन 26 और 28 जुलाई के बीच आप कर सकते हो, ठीक है। अब देखो सेशन वन का सिलेबस है, इसमें 40 क्वेश्चन पूछेगा, एक क्वेश्चन तीन नंबर का है, 40 में तीन से गुना करो 120 नंबर हो जाएगा। 45 मिनट का समय, इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। ये क्वालिफाई नेचर का है, बस आपको पास करना है। मैथ में आपका मैथ से 20 क्वेश्चन 60 मार्क्स, क्योंकि एक क्वेश्चन तीन नंबर का है, और रीजनिंग से 20 क्वेश्चन 60 मार्क्स, 20 20 40 क्वेश्चन 60 60 120 मार्क्स, समझ रहे हो ना। 40 क्वेश्चन, एक क्वेश्चन तीन नंबर का, ठीक है, तो 120 मार्क्स हो जाएगा। क्लियर। ये क्वालिफाई आपको करना है, बस मिनिमम पास करना, यहाँ पे लिखा गया है कितना लाना है, ठीक है। फाइनल मेरिट इसी पर बनेगा, लिखा भी गया है सेशन टू पर आपका फाइनल मेरिट बनेगा, ठीक है। अब आप लोग सवाल पूछिएगा सर दोनों पेपर एक ही दिन होगा? हाँ, दोनों का एग्जाम एक साथ होता है, ये ध्यान रखिएगा, एक खत्म एक स्टार्ट, इस पर ही फाइनल मेरिट बनेगा दोस्तों। एमटीएस इतना आसान हो गया है ना, पहले से दो सब्जेक्ट पर मात्र फोकस करना है, जनरल अवेयरनेस और इंग्लिश ही पढ़ना है, क्योंकि इसी पर आपका फाइनल मेरिट बनेगा। अब देखो 50 क्वेश्चन आपका पूछेगा, इसमें से दोनों मिला के डेढ़ सौ मार्क्स का, क्योंकि एक क्वेश्चन तीन नंबर का है, पैंतालीस मिनट का समय, वन बाई वन इसमें निगेटिव है। सेशन वन में निगेटिव नहीं है, जो केवल क्वालिफाई नेचर का है, जिसमें मेरिट बनेगा उसमें वन बाई वन निगेटिव है, क्योंकि एक क्वेश्चन तीन नंबर का है। जनरल अवेयरनेस अगर बात करें, इसमें जीके जीएस आ जाता है दोस्तों, ठीक है, और करंट अफेयर भी 25 क्वेश्चन, इंग्लिश से 25 क्वेश्चन, दोनों मिला के कितना हो जाता है 50 क्वेश्चन, डेढ़ सौ मार्क्स, पैंतालीस मिनट का समय, इसी पे आपका फाइनल मेरिट बनेगा।
सिलेबस तो दोस्तों आप लोगों ने देख लिया। अब इसकी तैयारी करने के लिए मैं बेस्ट बुक आपको बताता हूँ। यह बुक आता है चक्षु पब्लिकेशन का। स्क्रीन पर जो आप बुक देख रहे हो ना, यह STUDY GUIDE है। और STUDY GUIDE की खासियत यह होता है ना, संपूर्ण इसमें सिलेबस कवर किया जाता है और न्यूनतम पैटर्न पर आधारित दोस्तों ये बुक होने वाला है। इसमें आपको तीन सॉल्व पेपर मिलेगा 2022 में जो प्रश्न पूछे गए थे उसका, साथ में दोस्तों इक्कीस सौ पचास बहुविकल्पीय प्रश्न, सारा न्यूनतम पैटर्न पर दोस्तों आधारित ये बुक होने वाला है चक्षु पब्लिकेशन का, ठीक है। STUDY GUIDE से संपूर्ण आपका जितना भी सिलेबस है ना कवर हो जाएगा। साथ में दोस्तों देखो चक्षु पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट भी आता है, अगर तैयारी को और मजबूत करना चाहते हो ना तो इनका प्रैक्टिस सेट भी ले लेना है। प्रैक्टिस सेट में आपको 15 प्रैक्टिस सेट मिलेगा, साथ में 8 सॉल्व पेपर मिलेगा और 2150 बहुविकल्पीय प्रश्न मिल जाएगा, जिससे आपका संपूर्ण तैयारी हो जाएगा सिलेबस के अकॉर्डिंग, ठीक है। इन दोनों का लिंक मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहां से ऑनलाइन खरीद सकते हैं या नजदीकी दुकान से भी ले सकते हो।
अब देखो इसमें दोस्तों आपका यहाँ पर हवलदार पोस्ट के लिए यहाँ पर आपका फिजिकल भी होता है। फिजिकल सबसे पहले देखो यहाँ पर दोस्तों पैदल चाल बोल सकते हो, लिखा भी गया है 1600 मीटर 15 मिनट में मेल कैंडिडेट। अब इतना आसान समझ लो, आसानी से निकल जाएगा, पैदल तो चलना है, 15 मिनट अच्छा खासा समय है दोस्तों, 6 मिनट देता तो एक दौड़ होता है, इसको पैदल चाल बोलेंगे। फीमेल को 20 मिनट में 1 किलोमीटर समझ लो, तो पैदल चाल है बस आपका फिटनेस। हाइट की बात करें एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर केवल हवलदार के लिए, एमटीएस के लिए नहीं, ठीक है। एक सौ सत्तावन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर दोस्तों, ये माफ कीजिएगा, ठीक है।
बाकी एसटी का एक सौ बावन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। अब देखो चेस्ट इक्यासी से छियासी आपका मांगा जाता है, वेट मेल को नहीं लगता। फीमेल का अगर बात करें तो एक सौ बावन सेंटीमीटर आपका फीमेल में, और फीमेल एसटी है तो एक सौ उनचास पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। और 48 केजी आपका वजन होना चाहिए, एसटी है तो 46 केजी वजन होना चाहिए फीमेल में। अब देखो एमटीएस पोस्ट में ये सब फिजिकल की जरूरत नहीं है, हवलदार का 360 पोस्ट है और उसके लिए फिजिकल की जरूरत है। अब आप लोग देखिए कहाँ अप्लाई करोगे, इसमें प्रेफरेंस डालना है, कोड डालना होता है
कि दोस्तों किस राज्य में कितना कितना सीट है। सबसे पहले 18 से 25 एज ग्रुप की अगर हम बात करें ना तो पंजाब में आपका 6 पोस्ट हो गया, कैटेगरी वाइज यहाँ पर आप लोग खुद भी देख सकते हो, ठीक है। जम्मू कश्मीर में 8 पोस्ट है, चंडीगढ़ में आपका आठ पाँच पोस्ट हो गया, हिमाचल में 8 पोस्ट है, हरियाणा में 4 पोस्ट है, बाकी लद्दाख में एक, एक भी पोस्ट नहीं है। टोटल 31 आपका एन डब्ल्यू आर रीजन में हो गया। अब देखो दिल्ली में अगर हम बात करें ना कितना पोस्ट है, दिल्ली में अच्छा खासा तीन सौ बासठ पोस्ट है। तो अगर आपको प्रीफरेंस डालना है तो दिल्ली एक नंबर पर डाल सकते हो क्योंकि ज़्यादा पोस्ट है, ठीक है। और राजस्थान में आपका तीस पोस्ट है, उत्तराखंड में दस पोस्ट है, टोटल मिलाकर चार सौ दो पोस्ट है नॉर्दर्न रीजन में, ठीक है। सी आर रीजन में दोस्तों दो राज्य आते हैं, जिसमें से आपका उत्तर प्रदेश में मात्र बारह पोस्ट है और बिहार में मात्र एक पोस्ट है। बिहार मत भर दीजिएगा, बिहार में सिटी नहीं है तो यहाँ पर नहीं भरना है आपको, ठीक है। प्रेफरेंस आपको बताऊंगा कोड कहाँ का क्या कोड है वो भी आपको आगे दिखाऊंगा, ठीक है। अब देखो ईस्टर्न रीजन में बात करें वेस्ट बंगाल में इक्यानवे, उड़ीसा में पैंतालीस, झारखंड में बारह पो, बाईस पोस्ट है, बाकी दोस्तों सिक्किम में नहीं है और अंडमान निकोबार में दो पोस्ट है। आगे बढ़ते हैं, असम में अगर बात करें तो चार एक दो सात, मेघालय में सत्ताईस, ये देख सकते हो आपका। ऑल इंडिया अगर बात करें ना तो ऑल इंडिया में यहाँ पर भी पोस्ट नहीं दिया गया है, ठीक है। टोटल मिला के पोस्ट का चर्चा ही नहीं है। बाकी यहाँ पर सब में देख सकते हो महाराष्ट्र में छप्पन पोस्ट हो गया, गुजरात में दस पोस्ट है, टोटल यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ठीक है। इसके अलावा ज़्यादा ज़्यादा जहाँ पर पोस्ट है मैं बता देता हूँ, तेलंगाना में अट्ठासी पोस्ट है, तमिलनाडु में चौरानवे पोस्ट है, आंध्र प्रदेश में तेईस पोस्ट हो गया। कर्नाटका की अगर हम बात करें तो दोस्तों सैंतालीस पोस्ट है, केरला में अठारह, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखो रीजन वाइज आपको बताया गया है कहाँ पर कितना कितना सीट है, तो ये देख सकते हो टोटल आपका नौ सौ अंठानवे पोस्ट हो गया अठारह से पच्चीस एज ग्रुप में। बाकी अठारह से सत्ताईस एज ग्रुप में बात करें तो यहाँ पर पोस्ट बहुत कम है। दिल्ली में आपको फर्स्ट नंबर पर प्रेफरेंस डालना है, सबसे ज़्यादा एक सौ तीन पोस्ट है अठारह से सत्ताईस एज ग्रुप में, तो आपको दिल्ली एक नंबर पर रखिएगा भाई, दिल्ली एक नंबर पर रख सकते हो, यहाँ पर आप डाल सकते हो। बाकी दोस्तों यहाँ पर आप लोग एज ग्रुप में देख सकते हो कितना कितना पोस्ट है, तो वो देख सकते हो आप, ठीक है। अठारह से यहाँ पर देखो अठारह से पच्चीस और सत्ताईस एज ग्रुप में टोटल आपका पोस्ट यहाँ पर बताया गया है कि कितना कितना पोस्ट है, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको एक चीज़ आपको अप्लाई करते समय लैंग्वेज चूज करना होगा, आपका किस लैंग्वेज में आप एग्जाम देना चाहते हो। हिंदी के लिए जीरो एक कोड है तो आपका लैंग्वेज अप्लाई करते समय ही चूज करना है। इंग्लिश में अगर एग्जाम देना चाहते हो तो जीरो टू आपका कोड है, आप बाकी सब भाषा का कोड देख सकते हो। अब देखिए दोस्तों आपको बताता हूँ ना किस कहाँ पर आपको अप्लाई करना है और उसके लिए क्या कोड आपको चूज करना है। सबसे पहले देखो दिल्ली में जैसे कि हमने बताया एमटीएस का, यहाँ पर देखो यहाँ पर जो कोड है ना ट्वेंटी है, बीस है, ठीक है। तो ये एक नंबर पर प्रेफरेंस डालते समय एक नंबर पर ये चूज कर सकते हो, ठीक है। दिल्ली में अच्छा खासा पोस्ट है, बिहार में तो पोस्ट है ही नहीं दोस्तों, बिहार में क्या चूज करना। देखो बिहार का चूज मत कीजिएगा, दिल्ली एक नंबर पर रख सकते हो।
बाकी जहाँ जहाँ ज़्यादा ज़्यादा सीट है वहाँ पर चूज कर सकते हो। साउथ का राज्य नहीं जाना, दिल्ली में आप लोग फर्स्ट नंबर पर रखिएगा, दिल्ली आप रख सकते हो, ठीक है। बाकी साउथ का कुछ राज्य है तो वहाँ पर दोस्तों लैंग्वेज का प्रॉब्लम हो जाएगा, तो जॉब कर अगर इच्छा है वहाँ पर जॉब कर सकते हो तो कर सक, कर दीजिएगा, ठीक है। बाकी ऑल इंडिया का दोस्तों बहत्तर, हालांकि ऑल इंडिया का तो सीट भी नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो ये आप लोग देख सकते हो कि कहाँ पर कितना कितना कहाँ का कोड है, ठीक है। जहाँ पर ज़्यादा सीट बताया वहाँ का कोड यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। तो ये दोस्तों आप लोग खुद भी देख सकते हो कोड कहाँ पर कितना कोड है, ठीक है। तो ये दोस्तों ध्यान रखिएगा अप्लाई करते समय आप कोड कैसे चूज करना होगा, हम फॉर्म फिलिंग का एक अलग से वीडियो बनाएंगे, आपको दिखा भी देते हैं वो आपको, ताकि आपको आइडिया हो जाए। देखो फॉर्म फिलिंग कर, करोगे ना तो यहाँ पर आपको प्रीफरेंस डालना होगा। पहले नंबर पर आपको क्या प्रीफरेंस डालना है, सेकंड नंबर पर क्या डालना है। एक एग्जाम्पल के तौर पर इस प्रकार का बॉक्स बना होगा, ठीक है। यहाँ पर आपको मैं बता भी देता हूँ, देखो थोड़ा सा जूम करके इस प्रकार का बॉक्स बना होगा। यहाँ पर आपको प्रीफरेंस डालना, जैसे दिल्ली का बीस था, उसके बाद दो चार भर के बाकी में क्रॉस लगा दीजिएगा, छोड़ दीजिएगा, बाकी में सब भरने की क्या जरूरत है, ठीक है।
तो ये सब हमने आपको जानकारी सारा कुछ बता दिया, ठीक है। कोई सवाल पूछना हो, कोई डाउट हो तो दोस्तों कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। हमने दोस्तों पहले ही आपको बता दिया था कि एमटीएस की वैकेंसी तीस तारीख को आएगी, आखिर हमारा बात सोच हो गया, लेकिन हमने बताया था कि पाँच हज़ार से ज़्यादा वैकेंसी के चांस है, लेकिन आपका सोलह सौ के आसपास पोस्ट आया। कारण यही है ना, अभी हाल ही में इसका वैकेंसी आया था दोस्तों, अभी तो एग्जाम खत्म हुआ है, आंसर की अब कल के डेट में जारी किया गया, ठीक है। अब फिर वैकेंसी, तो थोड़ा सा सीट कम है, लेकिन हमें एक सीट से मतलब रखना है, आपको जॉब लेना है तो दोस्तों जरूर फॉर्म को अप्लाई कीजिए। कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा, डाउट वगैरह हो तो। धन्यवाद।